संग की एक continuity है जो मैंने आपको बताया वैसे ही हमारे विरुद एक ecosystem की भी continuity है वो जो ecosystem की continuity है वो भी कभी भंग नहीं हो हाँ ये ठीक है कि उनकी जमीन पर ताकत कम थी जहां उनकी ताकत थी वहां उसका प्रभावरा दीरे दीरे करके जमीन पर हम कहां काम करते हैं हमें कहीं विरोध नहीं मिलता सारे देश के अंदर आमादोजी ने जैसा बता है कि एक बिग और्गनाइजेशन है अभी अपनी ताकत इतनी है हम चाहें तो एक पांचे पांचे पांच लाग गावों तक एक पंदरा बीस दिन में पहुंच जाते हैं देश की 50% पापुलेशन तक रीच करना ये अपनी एक सहज रेंज में आज हो गया है जमीन के ओपर हम जाते हैं तो हमको संग को लेकर कुछ प्रशन नहीं आते हैं सब जो हम सुनते हैं सारे उसमें से लेकिन academic और intellectual word में जाते हैं तो ये सब बाते आती हैं और अभी व्यक्तिकत बातचीत में वो भी कम होगी हैं अभी मीडिया में अब मैं उसके लिए कोई ऐसा नहीं कहूँगा लेकिन अभी एक मीडिया में एक committed है जितने हम committed है उतने वो भी committed हैं कि जो हमारी perception बनाने में कोई कसर वो नहीं छोड़ते और उसके कारण बिया में वो सब अब प्रमाणी के ऐसा नहीं कहूँगा उन तक शैद हमारी पहुँच कमोई होगी हम यहीं मानते हैं कि जो लोग हमारे बारे में ठीक नहीं लिख पारे उसका कारण वो नहीं है इसका कारण यह है कि शैद हम उन तक आज तक पहुँच नहीं सके Italian fascism, Hindu Taliban, Hindu supremacist ऐसे-ऐसे शब्दों का प्रयोग कभी-कभी हम लोग सुनते हैं जिन शब्दों के बारे में वास्तों में मैंने कहा है कि ecosystem की continuity है संग के उपर मैंने एक बार देख रहा था कि पहली research book कों सी आई ऐसे हमने थोड़ा तलाशना शुरू किया तो मेरे को ध्यान में आया 1950 में 1950 में एक जीन एक करन जूनियर करके एक व्यक्ति थे उन्होंने पुस्तक लिखी The RSS Militant Hinduism और American Institute of Pacific Relations, Far Eastern Survey करके उन्होंने ये किताब छापी ये मुझे पहली संग पर एक research book ये मिली अभी संग कितना बड़ा था 1950 के अंदर संग की तो प्रदीबंद के बाद ताकत भी नहीं थी अभी तो हम अपने को समाली रहते हमारे पर research शुरू हो गए और उन्होंने 1951 में फिर पुस्तक लिखी उसका प्रकाशन हुआ फिर दुबरा से वो पुस्तक के रूप में ही वो तो research था और वो पुस्तक था कि आप Congress के साथ मिलकर देश के निर्मान में काम करिये उस कालखंड में हमारे बारे में एक research के आधार के ओपर एक पुस्तक चभी Militant Hinduism in Indian Politics और Christopher Jefferlet जैसे लोगों की तो अपार कृपा हमारे पर रही और ये जो सब लिखन है ये सब टर्म जो आज हम कॉइन किये वे शब्द सुनते हैं इटेलियन फासिजम ये जो आज हम सुनते हैं कि वो देशियल प्यूरिटी कंसेप्ट आफ हिटलर जिसको संगफा ये सब उसकी टर्मिनोलोजी से हैं ये वहाँ से शुरू हुई ही कॉंटिनिटी हमारी भी थी हमारी जमीन पर थी उनकी कॉंटिनिटी एकेडमिक और इंटेलेक्ट्वाल वर्ड में थी